ओके, नमस्कार। 9th CLASS का चैप्टर Climate हमने शुरू किया हुआ है और जैसा मैंने इस चैप्टर के बिगिनिंग में बताया था, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये वाला जो पार्ट है, ये पार्ट इस चैप्टर का बेस है। अगर ये समझ में आ जाता है तो आप समझ लें कि पूरा चैप्टर आपकी गिरफ्त में आ जाता है, कंट्रोल में आ जाता है और किसी भी चैप्टर को समझने के लिए उसको पूरा कंट्रोल में करना आवश्यक होता है। देखिए, यहां पर हम बात करेंगे उन Six major controls of climate की, जिनकी वजह से किसी भी क्षेत्र का, किसी भी रीजन का जो Climate है वो प्रभावित होता है, या यूं भी कह सकते हैं कि फैक्टर अफेक्टिंग Climate के किन किन वजह से किसी प्रदेश का, किसी इलाके का, किसी देश का जो Climate है, जलवायु है, वो प्रभावित होती है। तो विस्तार से जब हम देखते हैं तो हम छह कंट्रोल पाते हैं या छह फैक्टर पाते हैं, जिसमें पहला है LATITUDE। मैंने आपको 9th CLASS के पहले चैप्टर में LATITUDE और लॉन्गिट्यूड के बारे में विस्तार से बताया था, थोड़ा सा भी डाउट हो तो आप वहां से देख सकते हैं। तो LATITUDE है, उसके बाद ALTITUDE है कि सी लेवल से उस प्लेस की ऊंचाई क्या है, और तीसरा है pressure and wind system. ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कॉम्प्लिकेशन के दृष्टिकोण से भी ये समझ में आना हमारे लिए बहुत आवश्यक है इस चैप्टर को समझने के लिए। उसके बाद है डिस्टेंस फ्रॉम the sea, कि समुद्र से उस क्षेत्र की दूरी कितनी है, इस बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। फिर है OCEANIC CURRENT, क्या होता है, किस प्रकार से जलवायु पर प्रभाव डालता है। और अंत में है relief फीचर, कि वो क्षेत्र किस तरह की relief है, माउंटेन है, प्लेन है, प्लेटूज है, कोस्टल एरिया है, उससे भी इस बात पर प्रभाव पड़ता है कि वहां का Climate कैसा होगा। तो शुरू करते हैं। पहला है LATITUDE। देखिए, मैंने आपको पांच मेजर LATITUDE बताए हैं, एक इक्वेटर बताया है। देखिए, मैं यहां पर आपको बता दूं, थोड़ा सा इसका आ, डिटेल में मैं बता देता हूं। ये मान लेते हैं हमारी अर्थ है, इसका एक ये है, यहां पर इमेजिनरी लाइन है जीरो डिग्री सेल्सियस पर, इसको हम इक्वेटर कहते हैं। इसके ये पार्ट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर हो जाता है, ये पार्ट साउदर्न हेमिस्फीयर हो जाता है। जब हम ऊपर चलते हैं 23 एंड हाफ, यहां पर है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर 23 एंड हाफ नॉर्थ में, यहां पर है आपका आर्कटिक सर्कल 66 एंड हाफ पर, और ये आपका नॉर्थ पोल है। आप फर्स्ट चैप्टर में पाएंगे, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जब इसके साउदर्न हेमिस्फीयर में चलते हैं, हम साउथ में चलते हैं, तो 23 एंड हाफ पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है और 66 एंड हाफ पर आपका एंटार्क्टिक सर्कल है और ये साउथ पोल है। ये आपको LATITUDES मेजर मालूम होना चाहिए। अब देखिए कि कौन सा प्रदेश इक्वेटर से कितनी दूरी पर है उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि वहां का Climate कैसा होगा। देखिए, मैंने यहां पर एक बनाया, ये सन आप एज्यूम कर लें, ये सन है और ये अर्थ है। तो जो सन की रेज हैं इक्वेटर पर स्ट्रेट फॉरवर्ड पड़ती हैं। देखिए, तो यहां का जो टेम्परेचर होता है कंपैरेटिवली हाई होता है और बाकी का जो इलाका है वहां पर स्लांटिंग रेज पड़ती हैं। तो वहां का, वहां के टेम्परेचर, उन टेम्परेचर्स के बारे में जानने के लिए हमें अर्थ पर जो हीट जोन्स हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। यहां मैंने ड्रॉ किया हुआ है, ये कुछ हीट जोन्स हैं। देखिए, ये मैंने जो बताया था ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, इसके बीच में ये, इसको टोरिड जोन बोलते हैं। यहां का टेम्परेचर काफी हॉट होता है क्योंकि ये इक्वेटर के पास होता है। उसके बाद ये मैंने बताया है टेम्परेट जोन, ये है आर्कटिक सर्कल और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से, और यहां पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से लेकर के एंटार्क्टिक सर्कल तक ये जो है इसको टेम्परेट जोन कहते हैं, ये सेकंड हीट जोन है। और उसके बाद यहां से लेकर के नॉर्थ पोल तक, आर्कटिक सर्कल से नॉर्थ पोल तक इसको फ्रिजिड जोन बोलते हैं। इसी तरह से यहां पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से लेकर के साउथ पोल तक इसको फ्रिजिड जोन बोलते हैं। इस तरह से तीन हॉट हीट जोन्स हैं पूरी अर्थ पर। अब देखिए, तो LATITUDE किसी क्षेत्र के Climate को कैसे प्रभावित करता है? तो जो भी क्षेत्र, जो भी कंट्री इक्वेटर से जितना दूरी पर होगा वहां पर कम टेम्परेचर होगा, समर जो है और जो विंटर है वो काफी एक्सट्रीम होंगी, और जो इसके पास इलाका होगा वो हॉट होगा, हीट वहां पर ज्यादा होगी, टेम्परेचर वहां पर ज्यादा होगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि latitude play a very significant role in controlling the climatic condition of a particular place. किसी कंट्री का LATITUDE इक्वेटर से कितना दूर है उस पर क्लाइमेटिक कंडीशन डिपेंड करेंगी। मैंने फर्स्ट चैप्टर में भी आपको डिटेल से बताया है। दूसरा है ALTITUDE, ऊंचाई। अब देखिए, कहीं की भी ऊंचाई मापनी होती है तो हम उसको सी लेवल से मापते हैं। इसका रीजन भी मैंने आपको बताया है कि पूरे के पूरे वर्ल्ड में जो ओशंस हैं, सी हैं, वो डेप्थ में तो वेरी कर सकते हैं, किसी की डेप्थ कम होगी, किसी की ज्यादा होगी, लेकिन जो अपर लेवल है उसको मान लिया गया है कि सबका सम है। तो जो हाइट है किसी इलाके की सी लेवल से, उसके आधार पर क्लाइमेटिक कंडीशंस प्रभावित होती हैं। तो यहां पर देखिए, सिक्स, वन सिक्सटी फाइव मीटर पर जब हम जाते हैं, किसी, ये मान लेते हैं सी लेवल है, यहां से कोई भी इलाका ऊपर की तरफ जाते हैं, 165 मीटर जाते हैं तो 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो डिक्रीज हो जाता है। यहां पर एक और बात मैं बता दूं, जो अर्थ की लेयर होती है, तीन लेयर होती है, क्रस्ट, मेंटल, कोर। वहां पर हम जब नीचे जाते हैं तो टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। एटमॉस्फेयर में सी लेवल से जब हम ऊपर जाते हैं तो 165 मीटर के बाद 1 डिग्री टेम्परेचर डिक्रीज होना शुरू हो जाता है और जितना हम ऊपर जाएंगे उतना ही हम पाएंगे कि वहां पर क्लाइमेटिक कंडीशन कोल्ड है। हिमालयाज में या किसी भी माउंटेन में जो ठंड होती है, जो स्नोफॉल होती है, उसके पीछे सी लेवल से उसका ALTITUDE की पोजीशन है। तो सेकंड पार्ट हमने कर लिया कि किस तरह से ALTITUDE CLIMATE को प्रभावित करता है और ALTITUDE एक one of the major control है CLIMATE का, one of the major factor है क्लाइमेटिक कंडीशन का। <clears throat> उसके बाद है PRESSURE AND WIND SYSTEM, इसको समझना बहुत ज्यादा आवश्यक है। देखिए अब मैं जितना बताऊंगा केवल उसी पर फोकस करना है। ये मैंने अर्थ का एक आप कह सकते हैं मॉडल बनाया है। ये है इक्वेटर, आपका इक्वेटर है, यहां से 5 डिग्री नॉर्थ, यहां से 5 डिग्री साउथ। ये जो इलाका है ये वाला, ये high pressure low pressure belt का है। इसका नाम है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। इसको डोल ड्रम के नाम से भी जाता है। अभी प्रेशर बेल्ट का क्या सिस्टम है उसको जानने के लिए बीच में ही मैं फोर्थ पॉइंट पर थोड़ा सा एम्फेसाइज डालना चाहूंगा, डिस्टेंस फ्रॉम द सी। देखिए ये मान लेते हैं कि समुद्र है, पानी है यहां पर, और ये लैंड एरिया है। जब दिन का समय होता है, जिस समय सूरज होता है, सूरज की जो किरणें पड़ती हैं उसकी वजह से जो लैंड का एरिया होता है वो कंपैरेटिवली जल्दी हीट पकड़ लेता है, गर्म हो जाता है, और वाटर की जो एक क्वालिटी होती है वो देर से गर्म होता है और देर से ही ठंडा होता है। तो दिन के समय सूरज की किरणों की वजह से लैंड जो है कंपैरेटिवली जल्दी हीट हो जाती है, और जो यहाँ पर एयर होती है, हवा जो होती है, वो हल्की होकर के ऊपर उठना शुरू हो जाती है, और ये जो इलाका है ये यहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है। हवा हल्की बन करके ऊपर उठना शुरू हुई, लो प्रेशर क्रिएट हो गया, और ये जो है पानी ठंडा है, यहां पर हाई प्रेशर है, हवा ऊपर ही है, हैवी है, तो यहां से जो एयर होती है, जो विंड होती है, उसका एक मूवमेंट होता है high pressure to low pressure. जो हवा है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलेगी। जो समुद्र है वहां पर दिन के समय में जो एयर है वो हैवी होगी, हाई वहां पर आप कह सकते हैं कि प्रेशर होगा, और यहां पर क्योंकि एयर हल्की होकर के गर्मी की वजह से लैंड गर्म है, हवा ऊपर उठ रही है, यहां पर लो प्रेशर होगा, तो एयर मूव करेगी सी टू लैंड। अब देखिए नोमेनक्लेचर होता है एयर का। नोमेनक्लेचर का मतलब क्या है, उसका नामांकन कैसे किया जाता है। यहां से जो एयर मूव कर रही है ये चल रही सी से, तो जहां से वो उद्भव हो रही है, निकल रही है, उसको कहेंगे, उसी के ऊपर उसका नाम हो जाएगा, इसको सी ब्रिज कहते हैं। यहां पर दो बातें हैं, एक बात जो एयर है वो high to low pressure move करती है, लो प्रेशर क्रिएट होता है हीट की वजह से, और जिस जिस डायरेक्शन से, जहां से एयर मूव करती है, विंड मूव करती है, वहीं से उसका नाम होता है, ये हो गया सी ब्रिज। अब यहीं पर आप देखेंगे कि रात का समय हो गया है, रात का समय हो गया है, ठीक है, दिन ढल गया है, ओके। उसके बाद क्या होगा, पानी जो है गर्म है, लैंड जो है जल्दी ठंडी हो जाती है रात के समय, क्योंकि दिन के स-, दिन नहीं है, रात है, नाइट है। नाइट में लैंड जल्दी ठंडी हो गई लेकिन पानी अभी भी गर्म है, तो यहां पर लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा इसके कंपैरिजन में। जब यहां पर लो प्रेशर क्रिएट होगा तो एयर यहां से मूव होगी इधर, तो ये जो लैंड टू सी की तरफ मूव जा रही है रात में, क्योंकि एयर मूव करती है high pressure to low pressure, तो यहां पर कहेंगे हम इसको लैंड ब्रिज। वही नोमेनक्लेचर, क्योंकि जो लैंड की तरफ से ब्रिज आ रही है, एयर आ रही है, तो लैंड ब्रिज और बी सी ब्रिज आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे यहां पर हम वापस आ जाते हैं प्रेशर एंड विंड सिस्टम में। तो यहां पर हम सबसे पहले प्रेशर के बारे में देखेंगे। देखिए ये जो इलाका है, क्योंकि यहां पर सन रेज बिल्कुल स्ट्रेट पड़ती हैं, तो यहां पर एयर हल्की होकर के ऊपर उठना शुरू हो जाती है, और जब वो ऊपर उठती है तो उसमें से आवाज आती है, इसलिए इसको एक और नाम दिया गया है डोल ड्रम का। तो 5 डिग्री साउथ और 5 डिग्री नॉर्थ के बीच में जो ये एरिया होता है, यहां इसको कहते हैं इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। ऊपर जब हम जाते हैं, ये, ये जो है 30 डिग्री टू 35 डिग्री नॉर्थ, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। इसी तरह से 30 degree south to 35 degree south, यहां पर होता है हाई प्रेशर। ये हाई प्रेशर है, यहां पर हाई प्रेशर है तो इसका नाम है sub tropical high pressure belt, sub tropical high pressure belt. और इसका दूसरा नाम है हॉर्स LATITUDE. इसके पीछे भी एक रीजन है। अरब के जो, अ, बिजनेसमैन हुआ करते थे, ट्रेडर्स हुआ करते थे, मर्चेंट्स हुआ करते थे, वो अपने शिप में हॉर्सेस को लेकर के आया करते थे और यहां पर इन प्रेशर की वजह से उनका शिप स्टक हो जाया करता था और उन्हें लगता था कि उनके शिप में वेट है, इसलिए क्योंकि घोड़ों का व्यापार करते थे, हॉर्स का व्यापार करते थे, उन हॉर्सेस को वो डॉकयार्ड पर फेंक दिया करते थे और कुछ हॉर्सेस को समुद्र में फेंक दिया करते थे, क्योंकि उनका मानना था ऐसा करने से उनका शिप हल्का हो जाएगा। इसीलिए इसका दूसरा नाम पड़ा हॉर्स LATITUDE. ये जो सब tropical high pressure belt, दो बताई मैंने, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट और सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट। इसके बाद ऊपर है यहां पर ये 60 टू 65 नॉर्थ सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट। इसी तरह से साउथ में है सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट, और यहां पर है ये जो नॉर्थ पोल है और जो ये साउथ पोल है ये हाई प्रेशर है, क्योंकि ये फ्रिजिड रहता है, यहां भी मैंने आपको बताया था फ्रिजिड जोन है। अब देखिए ये है हमारी pressure belt, low pressure belt, high pressure belt, high pressure belt, low pressure belt, low pressure belt, high. अब देखिए ये मैंने जो निशान लगाए हैं, एक रेड में है, एक ब्लू में है और एक ग्रीन में है। देखिए ये जो लो प्रेशर बेल्ट है ये हाई प्रेशर बेल्ट है, और विंड जो है, एयर जो है, मूव करती है high pressure to low pressure. तो ये हाई प्रेशर बेल्ट है, एयर मूव कर रही है लो प्रेशर बेल्ट की तरफ। अब ये जहां से आ रही वही उसका नाम होगा। इसका नाम तीन परमानेंट विंड्स होती है, मैंने यहां मेंशन किया है परमानेंट विंड्स। एक है ट्रेड विंड्स, दूसरी है वेस्टर्लीज और तीसरी है आपकी पोलर ईस्टर्लीज। तो पहले हम ट्रेड विंड्स के बारे में बात करेंगे। ये जो नॉर्थ में है, जो ट्रेड विंड्स हैं वो आ रही हैं नॉर्थ ईस्ट से। आप देखेंगे नॉर्थ से आ रही है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ से और ईस्ट से आ रहे हैं, तो इनका नाम रख दिया गया है नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स, क्योंकि मैंने यहां पर आपको बताया था कि नोमेनक्लेचर होता है जहां से विंड चलती है उसको वही नाम दे दिया जाता है। तो ये हो गया नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स। और ये देखिए ये साउथ ईस्ट से आ रही हैं और नॉर्थ वेस्ट में जा रही हैं, तो इसका जहां से आ रही है साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स। तो ये दो ट्रेड विंड्स हैं, ये हाई प्रेशर बेल्ट हैं दोनों की दोनों, यहां से लो प्रेशर बेल्ट की तरफ जा रही हैं, तो ये हो गई नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड, ये हो गई साउथ ईस्ट ट्रेड विंड। तो पहला तो हो गया ट्रेड विंड्स। अब विंड्स का Climate पर क्या प्रभाव पड़ता है वो भी हम देखेंगे। पहले विंड्स के बारे में बात, ये वेस्टर्लीज, ये देखिए ये हाई प्रेशर बेल्ट है, ये लो प्रेशर बेल्ट है, तो हाई से लो की तरफ विंड मूव कर रही है, और ये जा रही है साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की तरफ, तो इसका नाम हो गया south westerlies, south west westerlies. देखिए नाम मैंने लिखा हुआ है। सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट से सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट की तरफ जा रही है, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट से सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट की तरफ जा रही है। ये जो है नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है इक्वेटर के उधर, ये south west to north east जा रही है, south west to north east जा रही है। ओके, इसी तरह से नीचे आते हैं तो ये हाई प्रेशर बेल्ट है, ये लो प्रेशर बेल्ट है, सेम है नाम इनके। यहां से ये जा रही है, कहां से आ रही है, वेस्टर्लीज है, ये आ रही है आपकी नॉर्थ वेस्ट से, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट से आ रही है ये नॉर्थ वेस्ट वेस्टर्लीज, ये ये। इसी तरह से ये जो है इनका नाम है पोलर ईस्टर्लीज, ये भी हाई प्रेशर, यहां हाई प्रेशर है, ये लो प्रेशर बेल्ट है, मैंने बताई थी, तो हाई टू लो चल रही है, ये देखिए निशान लगाए हुए हैं हाई टू लो। और ये मूवमेंट किधर से है, नो, ये जिस तरह से ये है, ये ये मूवमेंट और ये मूवमेंट सेम है। तो ये हैं पोलर ईस्टर्लीज, नॉर्थ में कैसे जा रही है, साउथ में कैसे जा रही है। मुझे लगता है कि आपको प्रेशर बेल्ट और परमानेंट विंड दो बात बताई हैं, ये प्रेशर बेल्ट्स हैं और ये परमानेंट WINDS हैं, दो बात बताई हैं, प्रेशर एंड विंड सिस्टम। अब यहां पर देखेंगे हम, ये जो प्रेशर एंड विंड सिस्टम है ये किस तरह से Climate को कंट्रोल करता है। देखिए भाई, एयर जहां से आ रही है, मान लो ड्राई एरिया से आ रही है तो उसमें मॉइस्चर नहीं होगा, मॉइस्चर नहीं होगा तो बारिश नहीं होगी। मान लो वो जो एयर है, वो विंड है, वो समुद्र के ऊपर से आ रही है तो उसमें मॉइस्चर होगा, बारिश का कारण बनेगा। वो एयर कोल्ड करंट से आ रही है, ठंडी होगी, हॉट करंट से आ रही है वो गर्म होगी। तो एयर जो है Climate को कंट्रोल करते हो, जो एयर है वो प्रेशर बेल्ट्स की वजह से चलती है। और आप देखिए ये प्रेशर बेल्ट, एक क्वेश्चन आएगा आईटीसीजेड का, यहां पर थोड़ा सा मैं बता दूं कि जो ये प्रेशर बेल्ट से मूव होती रहती है, एक जगह से थोड़ा थोड़ा पांच पांच डिग्री सेल्सियस से मूव होती है, उसका रीजन है। देखिए थोड़ा सा यहां बता दूं कि ये जो अर्थ है ये सन के चारों तरफ घूमती है, यहां से डिस्टेंस, और जब ये इसका जो ऑर्बिट होता है वो कुछ इस तरह से है ये, तो यहां से इसका नाम भी है पेरिगेगी, यहां से यहां तक जब यहां पर होगी, ठीक है, तो प्रेशर बेल्ट मूव कहीं थोड़ा शिफ्ट करेगी, और यहां पर ये होगी तो और शिफ्ट करेगी। तो ये शिफ्टिंग का रीजन होता है कि जो मूवमेंट होती है, रेवोल्यूशन होता है अर्थ का, क्योंकि अर्थ का यहां से ये ऑर्बिट इस तरह से है कि यहां डिस्टेंस कम है, यहां डिस्टेंस ज्यादा है अर्थ का, तो ये बेल्ट शिफ्ट होती हैं, ये आगे काम करेगी। तो इसके बाद देखिए चार पॉइंट कर लिए हमने, latitude, altitude, pressure and wind system और डिस्टेंस फ्रॉम the sea. यहां पर जो मैंने सी ब्रिज और लैंड ब्रिज बताया था, डिस्टेंस फ्रॉम the sea यहीं से आता है। डिस्टेंस फ्रॉम the sea का क्या मतलब है कि जो पानी के किनारे इलाके होंगे, जैसे मान लो हमारा साउदर्न पार्ट है ये, यहां पर है अरेबियन सी, यहां पर है बे ऑफ बंगाल और यहां पर है हमारा इंडियन ओशन। तो ये जो इलाके हैं यहां पर टेम्परेचर जो है मॉडरेट रहेगा, ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा ठंडा। क्यों? क्योंकि दिन के समय में कौन सी एयर चलेगी? सी ब्रिज चलेंगी, रात के समय लैंड ब्रिज चलेंगी। तो जहां पर भी गर्मी होना शुरू होगी ज्यादा, वो उसको जो high pressure to low pressure आ रहा है उसको मेंटेन कर लेंगे टेम्परेचर के। तो यहां के टेम्परेचर को मॉडरेट काइंड ऑफ टेम्परेचर कहा जाता है और ये Climate का पार्ट है। इस तरह से जो डिस्टेंस है सी से, किसी भी लैंड का। अब देखिए यहाँ पर हमारा नॉर्दर्न पार्ट है, मान लो दिल्ली है, हरियाणा है, यहाँ का एक्सट्रीम हीट होगा लेकिन यहाँ टेम्परेचर मॉडरेट रहेगा। इसी तरह से जो हिमालय है, हिमालय में टेम्परेचर एक्सट्रीम रहेगा, कोल्ड रहेगा, लेकिन यहाँ पर सम रहेगा, मॉडरेट रहेगा। तो मॉडरेट जो टेम्परेचर है उसका रीजन है sea breeze and land breeze. It's mean the distance from the sea also plays a very significant role in controlling the climatic condition. उसके बाद ये चार पॉइंट हमने कर लिए, वन टू थ्री फोर, ये दो पॉइंट है, इसको बारे में अभी डिस्कस करते हैं हम। ओके ओके, इन चार पॉइंट को डिस्कस करने के बाद latitude, altitude, pressure and wind system, distance from the sea, के ये किस तरह से किसी भी इलाके की Climate पर प्रभाव डालते हैं, हम डिस्कस करने जा रहे हैं next part, that is oceanic currents. बहुत आसान है। OCEANIC CURRENT का मतलब होता है जो वेव आ रही है, वेव आपने, आपको मालूम है समुद्र में वेव उठती है। देखिए इसकी डेफिनेशन समझने का प्रयास करते हैं। It is a continuous directed movement. Movement को, किसकी मूवमेंट को? वेव की मूवमेंट को जब डायरेक्शन मिलती है, सी वाटर यानी वेव, ये किस कारण से होती है? Caused by number of factors, forces like wind की वजह से हो सकती हैं, कोरियोलिस फोर्स हो सकता है, टेम्परेचर हो सकता है और सैलिनिटी डिफरेंस हो सकता है। इन सब कारणों की वजह से जो समुद्र का पानी है उसमें जो वेव्स उठती हैं उन वेव्स को OCEANIC CURRENT कहा जाता है। जो मूवमेंट ऑफ वेव्स हैं they are called OCEANIC CURRENT. अब ये कोरियोलिस फोर्स क्या है? All of we are aware that earth is making two movement, एक रोटेशन होता है, एक रेवोल्यूशन होता है। जो अर्थ का रोटेशन होता है वेस्ट टू ईस्ट की तरफ, ऐसे जो वो मूव करती है अपनी एक्सिस के ऊपर। देखिए यहां पर मैं थोड़ा सा बता दूं, ये एक्सिस टिल्टेड है, इसका रीजन मैंने बताया था। ये जो है यहां पर ये इस तरह से मूव करती है, ये इसका रोटेशन बोलते हैं। जो रोटेशन से जो फोर्स डेवलप होती है वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करती है, उसकी वजह से जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है उसमें चीजें राइट की तरफ मूव करती हैं और, और जो साउदर्न हेमिस्फीयर होता है उसमें चीजें जो एयर है या और कोई थिंग है वो लेफ्ट की तरफ मूव करती हैं। तो ये एक फोर्स है जो अर्थ की रोटेशन जो होती है एक्सिस पर उसकी वजह से डेवलप होता है। तो इसकी वजह से, टेम्परेचर की वजह से, सैलिनिटी डिफरेंस की वजह से, विंड की वजह से जो सी वाटर में मूवमेंट होती है उसको OCEANIC CURRENT कहा जाता है। ये जो OCEANIC CURRENT होता है दो तरह का होता है, एक वार्म OCEANIC CURRENT, एक कोल्ड OCEANIC CURRENT. देखिए क्या डिफरेंस है।
वार्म करंट, देखिए जो अर्थ है, अर्थ के इक्वेटर के पास जो वाटर बॉडीज हैं ये इसके पास पास जो हैं, क्योंकि यहां पर टेम्परेचर हाई होता है तो ये पानी गर्म होता है और ये पोल्स की तरफ मूव करता है, ये वार्म करंट होता है। लिखा है due to the heat near equator water gets heated and started move towards pole. Okay, cold current होता है जब वो पानी पोल से, पोल से यहाँ पोल से लेकर के इक्वेटर की तरफ मूव करता है, क्योंकि पोल जो है वो एरिया फ्रिजिड जोन में आता है, वहां पर ठंड होती है, वहां का पानी ठंडा होता है, तो वहां से करंट मूव करता है पोल से इक्वेटर की तरफ। तो दो तरह के करंट होते हैं, दो तरह की वेव्स होती हैं। तो जो वार्म करंट है और जो कोल्ड करंट है वो कोस्टल एरिया के Climate पर प्रभाव डालता है। इसको समझने के लिए एक एग्जांपल मैंने यहां दिया हुआ है। ब्रिटेन जो लोकेटेड है हायर ALTITUDE या LATITUDE पर, ये बेसिकली समझाने का प्रयास किया है जो नॉर्थ ईस्ट पार्ट है यूरोप का, वहां का जो कोस्टल एरिया है वो सर्दियों में नहीं वर्क करता क्योंकि कोल्ड और आइस जम जाती है इतनी, वहां का पोर्ट जो है वो जो कोस्टल एरिया है वो वर्क नहीं करता, नेविगेशन वहां पर नहीं होता ड्यू टू एक्सट्रीम कोल्ड और आइस की वजह से। लेकिन जो ब्रिटेन है, जो लंदन का जो पोर्ट है, ये मैंने लिखा लंदन का जो पोर्ट है वो वर्केबल रहता है क्योंकि वहां पर जो करंट फ्लो करता है वो वार्म OCEANIC CURRENT फ्लो करता है। इसकी वजह से वहां पर हमेशा पोर्ट वर्क करता है, मूवमेंट होती रहती है, ट्रांसपोर्टेशन होता रहता है। तो इस तरह से जो OCEANIC CURRENT है, whether it is warm current और कोल्ड करंट, इसकी वजह से जो कोस्टल एरिया का Climate होता है वो प्रभावित होता है। Thus we can say oceanic control is also one of the control of climate. One is the factor on which the climatic condition of the area surrounded by it affected. Okay, next part is relief feature. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। जब समझ में ना आए तो जो मैंने बताया है अभी आप उसको पॉज करके बैक में ड्रैग करके इस बार इन बातों को दोबारा सुनेंगे तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा। RELIEF फीचर, RELIEF होता है वो जगह, क्या वो माउंटेन है, क्या वो डेजर्ट एरिया है या फॉरेस्ट एरिया है, उसकी वजह से भी क्लाइमेटिक कंडीशंस जो हैं अफेक्टेड होती हैं। देखिए हाई LATITUDE में कोल्ड होता है, मैंने बताया था जैसे जैसे इक्वेटर से परे जाते हैं वहां पर जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाता है। इसी तरह से लो LATITUDE पर वार्म होता है, यानी कि जो RELIEF यहां पर लोकेटेड होगा वहां का Climate कोल्ड होगा, जो RELIEF यहां पर लोकेटेड होगा वार्म होगा। एक और बात है, देखिए यहां मैंने मार्क भी किया है, जब मॉइस्चर लेडन विंड्स जो हैं वो ब्लो करती हैं और उनके रास्ते में कोई ऑब्स्टेकल आ जाता है तो वो यहाँ पर टकराती हैं और ऊपर उठना शुरू होती हैं। इनमें मॉइस्चर होता है, हैवी होती है विंड्स, लेकिन ये ऊपर जाती, ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाती अपने वेट की वजह से, और यहाँ पर ये शॉवर करती हैं, बारिश कर देती हैं। तो जिस एरिया में बारिश होती है, हाई ALTITUDE जो ऑब्स्टेकल होता है उसके इस तरफ जहां पर वो बारिश करती हैं उसको विंडवर्ड साइड बोला जाता है। वो वेट एरिया होता है, बारिश होती है। और क्योंकि ये एयर अपना सारा मॉइस्चर यहाँ पर ड्रॉप कर चुकी है, तो जब ये एयर इस तरफ आती है तो इसमें मॉइस्चर नहीं होता और ये बारिश का रीजन नहीं बनती, इसको लीवर्ड साइड कहा जाता है। तो the area which is lying at windward area that will remain wet, climatic condition will be wet, more rainfall, rainfall will be received by this area. Vice versa, leeward area, dry area, no rainfall. तो relief फीचर यहां पर वो रेन और यहां पर रेन नहीं, तो वार्ड विंडवर्ड और लीवर्ड की वजह से भी क्लाइमेटिक कंडीशन अफेक्टेड होती है। उसके अलावा जो फॉरेस्ट एरिया होता है, हमें मालूम है कि जो फॉरेस्ट एरिया होता है वहां पर अधिकाधिक पेड़ होते हैं और पेड़ अट्रैक्ट करते हैं क्लाउड को, तो वहां का टेम्परेचर ऐसा होता है जो फेवरेबल होता है रेनफॉल के लिए। तो जहां पर फॉरेस्ट होगा वहां पर क्लाइमेटिक कंडीशन का जो एलिमेंट है रेनफॉल, प्रेसिपिटेशन, वो वहां पर वर्क करेगा। जो लोकेशन है हिमालय की, देखिए हिमालय हमारे नॉर्थ में आता है, तो वो ये जो एरिया इंडिया का है, जो सेंट्रल एशिया से चाइना की तरफ से जो कोल्ड चिल्ली विंड्स आती हैं उसके रास्ते में ये ऑब्स्टेकल करता है। अगर ये नहीं होते तो हमारे यहाँ एक्सट्रीम कोल्ड होता। तो ये जो relief फीचर है हमारी south to the Himalaya, this is also making effect upon the climatic condition of India. Thus we can say relief features also play a very significant role in determining the climatic condition of a particular place. तो ये सारे हमारे 6 major controls of climate हैं। इसके बाद हम Climate चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट करेंगे। ओके, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।